नमस्कार, मैं दिव्या, स्वागत है आपका आज के इस रोजगार समाचार में। रेलवे में नौकरी की तैयारी करने वाले युवाओं के लिए बड़ी खबर है। दरअसल साउथ ईस्टर्न रेलवे में अप्रेंटिसशिप के पदों पर रेलवे रिक्रूटमेंट सेल द्वारा भर्ती निकाली गई है। यह भर्ती कुल सत्रह पदों पर आई है। इन रिक्तियों के तहत fitter, turner, electrician, welder, mechanic, machinist, painter, refrigerator और एसी मैकेनिक जैसे पदों के लिए अभ्यर्थियों का चयन होगा। ये रिक्तियां खड़गपुर कार्यशाला में 360 पदों पर, खड़गपुर में 612 पदों पर, चक्रधरपुर में 413 पदों पर, आद्रा में 213 पदों पर, रांची डिवीजन में 80 पदों पर, सिनी वर्कशॉप में 107 पदों पर भरी जाएंगी। इसकी आधिकारिक website R R C S E R dot C O dot in है। इच्छुक अभ्यर्थी इसके आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तारीख 28 दिसंबर 2023 निर्धारित की गई है। चलिए अब हम इसके आवेदन शुल्क की बात करते हैं। जो अभ्यर्थी अपना संबंध जनरल, ओबीसी या ईडब्ल्यूएस श्रेणी से रखते हैं, उन्हें आवेदन शुल्क के रूप में सौ रुपए देने होंगे। हालांकि आरक्षित वर्ग यानी एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी या किसी महिला उम्मीदवारों को किसी प्रकार के आवेदन शुल्क नहीं लगने हैं। आरक्षित वर्ग से अपना संबंध रखने वाले अभ्यर्थी बिना किसी शुल्क के भी आवेदन कर सकते हैं। इस भर्ती से संबंधित अधिसूचना हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं। आवेदन करने से पहले अधिसूचना को ध्यान से जरूर पढ़ लें। चलिए अब आगे हम आपको इस पद के लिए योग्यता के बारे में बताएंगे। तो इस परीक्षा में भाग लेने वाले उम्मीदवारों की शैक्षणिक योग्यता पचास फीसदी अंकों के साथ मैट्रिक पास होना जरूरी है। मैट्रिक के साथ साथ अभ्यर्थियों को संबंधित ट्रेड में आईटीआई होने भी अनिवार्य रखा गया है। आईटीआई के ये सर्टिफिकेट एनसीवीटी और एनसीसीवीटी से मान्यता प्राप्त होने चाहिए। इस भर्ती के लिए उम्मीदवारों की न्यूनतम उम्र 15 वर्ष और अधिकतम उम्र 24 वर्ष होनी चाहिए। बता दें कि यह आयु गणना 1 जनवरी 2024 के अनुसार मानी जाएंगी। चलिए अब आखिरी में जानते हैं आवेदन प्रक्रिया के बारे में। आवेदन करने के लिए सबसे पहले अभ्यर्थी को इसके आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा। इसके ऑफिशियल वेबसाइट की चर्चा हमने शुरू में ही की थी और हमने इसे अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे रखा है। आप चाहें तो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डायरेक्ट लिंक पर जा सकते हैं। इसके बाद यहाँ से खुद को रजिस्टर कर ले, फिर आवेदन पत्र को भरकर आगे बढ़ें। यहाँ आपसे आपका व्यक्तिगत और योग्यता से संबंधित कुछ विवरण मांगे जाएंगे, इसको ध्यान से भरें, फिर आगे की प्रक्रिया पूरी करें। आगे आपसे अन्य दस्तावेजों की जानकारी मांगी जाएगी, जिसे ध्यानपूर्वक अपलोड कर दें। यदि आवेदन शुल्क मांगे जा रहे हैं तो इसे जमा करें। फिर सभी चरणों को पूरा करने के बाद दिए गए जानकारी और दस्तावेजों को सबमिट कर दें। आवेदन किए गए इस फॉर्म का प्रिंट आउट आप आवेदन किए गए इस फॉर्म का प्रिंट आउट अपने पास जरूर रखें, क्योंकि भविष्य में आपको इसकी जरूरत पड़ सकती है। याद दिला दें कि अधिसूचना और आवेदन दोनों के ही लिंक हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं। आप यहां से भी इस भर्ती से संबंधित अधिक जानकारी जाकर देख सकते हैं और आवेदन लिंक पर क्लिक कर सकते हैं। आज के लिए फिलहाल इतना ही। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।